प्रभु तेरी वाणी जीवन की रोटी, नयनों की ज्योति, अंधेरा मिटाती। प्रभु तेरी वाणी जीवन की रोटी, नयनों की ज्योति, अंधेरा मिटाती। प्रभु तेरी वाणी जीवन की रोटी, नयनों की ज्योति, अंधेरा मिटाती। वाणी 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 पवित्र है, शाश्वत है, जीवन का मन्ना है।
16 जुलाई बृहस्पतिवार। पहला पाठ नबी ईसाईस का ग्रंथ, अध्याय 26, पद संख्याएँ 7 से 9, 12 और 16 से 19 तक। जो मिट्टी में सो रहे हैं वे आनंद के साथ जाग उठेंगे। धार्मिक का मार्ग समतल है, तू धार्मिक का पथ बराबर कर देता है। हे प्रभु, हम भी तेरे नियमों के मार्ग पर चलते हुए तुझ पर भरोसा रखते हैं। हम तेरे नाम की स्तुति करना चाहते हैं। मैं रात को तेरे लिए तरसता हूँ। मैं अपनी सारी आत्मा से तुझे खोजता रहता हूँ, क्योंकि जब पृथ्वी पर तेरे नियमों का पालन होता है तब उसके निवासियों को पता चलता है कि न्याय क्या है। हे प्रभु, तू ही हमें शांति प्रदान करता और हमारे सभी कार्यों में हमें सफलता दिलाता है। हे प्रभु, तेरी प्रजा संकट में तेरी शरण में आई। जब तू उसे दंड देने लगा तो उसने तुझे पुकारा। हे प्रभु, हम तेरे सामने उस गर्भवती स्त्री के सदृश थे जो प्रसव के समय तड़पती है और अपनी पीड़ा में चिल्लाती है। हम गर्भवती की भांति पीड़ा से तड़पते थे, किंतु हमने वायु पैदा की।
हमने देश का उद्धार नहीं किया और पृथ्वी पर नए निवासियों का जन्म नहीं हुआ। किंतु तेरे मृतक फिर जीवित होंगे, उनके शरीर फिर खड़े हो जाएँगे। जो मिट्टी में सो रहे हैं वे आनंद के साथ जाग उठेंगे, क्योंकि तेरी ओस ज्योतिर्मय है और पृथ्वी मृतकों को फिर पुनर्जीवित कर देगी। यह प्रभु की वाणी है।
संत मत्ती के अनुसार पवित्र सुसमाचार अध्याय ग्यारह पद संख्या अट्ठाईस से तीस तक। यीशु ने कहा, थके मांदे और बोझ से दबे हुए लोगों, तुम सबके सब मेरे पास आओ, मैं तुम्हें विश्राम दूंगा। मेरा जुआ अपने ऊपर ले लो और मुझसे सीखो, मैं स्वभाव से नम्र और विनीत हूँ। इस तरह तुम अपनी आत्मा के लिए शांति पाओगे, क्योंकि मेरा जुआ सहज है और मेरा बोझ हल्का। यह प्रभु का दिव्य सुसमाचार है। भाई और बहनों, आज के प्रथम पाठ में हमने इसायास नबी के ग्रंथ से पाठ सुना था। अध्याय छब्बीस पद संख्या सात से नौ, बारह, सोलह से उन्नीस तक। नबी बाबिलोनिया में दासता में रहने वाले यहूदियों को याद करते हैं, इसलिए कहते हैं, प्रभु मैं रात को तेरे लिए तरसता हूँ, मैं अपनी सारी आत्मा से तुझे खोजता रहता हूँ, क्योंकि जब पृथ्वी पर तेरे नियमों का पालन होता है तब उसके निवासियों को पता चलता है कि न्याय क्या है। परंतु नबी के सामने ऐसा धर्म संकट है कि विश्वास में लोगों की कमी है, लोगों में विश्वास की कमी है, इसलिए वो नबी चिंतित रहते हैं। नबी कहते हैं कि प्रभु मैं तुझ पर भरोसा रखता हूँ। हमें ये नमूना दिखाते हैं कि हमें हर बात के लिए प्रभु पर भरोसा रखना है। जब हम समस्याओं की सामना करता है, जैसे बिजनेस फेल हो जाता है या हमें गंभीर से गंभीर बीमारी पड़ जाता है या हम मृत्यु की सामना करते हैं, जीवन में असफलता होती है, ऐसे क्षणों में हम भी पूछने लगते, प्रभु तू कहाँ है, क्यों चुप है? बहुत लोग प्रभु से बार बार ऐसे प्रश्न पूछते हैं। स्तोत्रकार करता है अध्याय 27 पद संख्या 14 में, प्रभु की प्रतीक्षा करो, मन दृढ़ करो, साहस रखो, प्रभु की प्रतीक्षा करो। यदि भी प्रभु मौन रखते हैं, ऐसे हमको एहसास होता है, हमको हमारा अनुभव ऐसा होता है कि प्रभु चुप रहते हैं, फिर भी प्रभु पर श्रद्धा रखने के लिए स्तोत्रकार हमसे कहते हैं, क्योंकि हमारा प्रभु चुप रहने वाला नहीं। हम जानते हैं कि प्रेरित पुनरुत्थान के दिन शाम को दो जन जा रहे थे एम्माउस, और वे चिंतित थे और उनके चेहरे पर ग्लानि थी और उनके साथ कोई साथ ले लिया। हम जानते हैं प्रभु यीशु ही उनके साथ चल रहे थे उनको समझाने के लिए। इसी तरह प्रभु भी हमारे दुख में हमारे साथ चलता है, क्योंकि उनका नाम ही इम्मानुएल है, ईश्वर हमारे साथ है। संत याकूब कहते हैं अध्याय 4 पद संख्या 8 में, ईश्वर के पास जाए और वह आपके पास आएगा। प्रभु के नाम लेकर पुकारने से प्रभु हमारे साथ देगा। इब्रानियों के नाम पौलुस का पत्र अध्याय 13 पद संख्या 5 में लिखते हैं, मैं तुमको नहीं छोड़ूँगा, मैं तुमको कभी नहीं त्यागूँगा। प्रभु पर श्रद्धा रखना। अब विशेष करके जब सब गड़बड़ चल रहा है, जब उथल पुथल चल रहा है, जब सब कुछ हमारे नियंत्रण के परे है, तब समझ लेना कि प्रभु हमें स्थिर बनाते हैं। बालू पर बना हुआ मकान गिर जाता है, परंतु पत्थर पर बना हुआ मकान नहीं गिरता। प्रभु हमें ये सिखाते हैं। अब प्रभु मौन नहीं रहता, प्रभु हमारे साथ देता है और हमारे लिए प्रमाण है प्रभु यीशु जो क्रूस पर मर रहे थे, सबों के द्वारा तिरस्कृत, अपने मित्रों के द्वारा तिरस्कृत, क्रूस पर मर रहे तो पिता को बुलाकर कहते, पिता तुमने क्यों मुझे छोड़ दिया? परंतु प्रभु हमें सिखाता है, आशावान रहो। प्रभु क्रूस से अपने पिता से कहता है, पिता मेरी आत्मा तेरे हाथों में सौंप देता हूँ। हमें सिखाता है हर हालत में कितनी भी समस्या हमारे सामने है, पिता पर श्रद्धा रखना, पिता पर भरोसा रखना। प्रभु ने अपनी आत्मा ऐसा पिता के हाथों में सौंप दिया जैसे बे-, बच्चे माँ या पिता के हाथ में सो जाता है।
उनके लिए मृत्यु पिता के हाथ में सोने के जैसे आसान था, क्योंकि वो पिता पर श्रद्धा रखते थे। और हम जानते हैं इसका प्रतिफल हुआ पुनरुत्थान। प्रभु यीशु हमें सिखाते हैं कि पिता पर किसी हालत में विश्वास करना, वो हमारा साथ देगा। स्तोत्रकार 28 पद संकेत में कहते हैं, प्रभु मैं तुझे पुकारता हूँ, तू मेरी चट्टान है, अनसुनी ना कर। यदि तू मेरे प्रति मौन रहेगा तो मैं अधोलोक जाने वाले जैसे हो जाऊंगा। इसलिए हम भी बार बार पिता से कहते रहे, किसी भी हालत, किसी भी कठिनाई हमारे जीवन में आता है, प्रभु पर भरोसा रखो, आप प्रभु के समय की प्रतीक्षा करो। प्रभु अपने विश्वासियों को, अपने भक्तों को कभी भी नहीं छोड़ेगा। मैं तुम्हें अनाथ छोड़कर नहीं जाता हूँ, प्रभु ने हमसे कहा है। इस विश्वास के साथ आगे हम आगे जाए। आज के सुसमाचार में प्रभु यही निमंत्रण देते हैं, थके मांदे और बोझ से दबे हुए लोगों, तुम सब मेरे पास आओ। तीन प्रकार का निमंत्रण आज के पाठ में प्रभु देते हैं। ये एक, थके मांदे और बोझ से दबे हुए लोगों मेरे पास आओ। और दूसरा निमंत्रण है, मेरा जुआ अपने ऊपर लो, मेरा जुआ सहज है, मेरा बोझ हल्का है। और तीसरा निमंत्रण है, मुझसे सीखो, मैं स्वभाव से नम्र और विनीत हूँ, तुम शांति पाओगे। तो प्रभु का ये निमंत्रण है, थके मांदे और बोझ से दबे हुए लोगों। कौन है थके मांदे? चिंताओं से परेशान लोग, परेशानियों से जो विश्वास छोड़ने के लिए भी बाध्य होने वाले लोग, बीमारी से परेशान, हर प्रकार के परेशानियों के कारण थके मांदे लोग, प्रभु बुलाते, आओ चिंता मत करो, तुम्हारी सारी चिंताएं ईश्वर पर छोड़ो। प्रभु एक ही कहते हैं हमसे। और जो लोग काम करते करते थक जाते हैं, ऐसे लोगों को भी प्रभु बुलाते हैं, आओ मेरे पास आओ, मैं तुम्हें सांत्वना दूंगा। जो पाप का बोझ उठाकर चले जाते हैं, पाप के कारण कितने लोग निराश हो जाते हैं, प्रभु बुलाते हैं, आओ आओ। प्रभु क्रूस से हमें बुलाते हैं, क्योंकि प्रभु कहते हैं ये प्याला नवीन व्यवस्थान का रक्त है जो सबों के पापों के लिए बहाया जाएगा। वही है यीशु। यीशु का रक्त हमें गारंटी देता है कि हमारे पापों का प्रायश्चित वो स्वयं हमारे लिए किया है। हमें केवल विश्वास के साथ उनका इस प्रायश्चित को अपनाना है। मत्ती के सुसमाचार अध्याय 14 पद संख्या 14 में पढ़ते हुए, यीशु को उन लोगों पर तरस आया और उन्होंने उनके रोगियों को चंगा किया।
यीशु के पास जितनी भी रोगी आए थे सबों को प्रभु ने चंगाई प्रदान की। आज भी प्रभु रोगियों को चंगाई देते हैं। हमारे दर्शन भवन में यही होता है, चंगाई। हजारों की संख्या में लोग आते हैं, उन सबों को प्रभु चंगाई प्रदान करते हैं। पापों को प्रभु क्षमा कर देते हैं। हम जानते हैं वो पापिनी स्त्री जिनको लोग पकड़कर यीशु के पास लाया, यीशु ने कहा बेटी तुम्हारा पाप क्षमा हुआ है, किसी ने भी तुमको पत्थर नहीं मारा, मैं भी नहीं मारूंगा। अभी जाओ, अभी से पाप मत करो। प्रभु यही चाहते हैं, यही बोझ प्रभु ले लेते हैं। हमारा बोझ चाहे वो चिंता हो, चाहे वो पाप हो, चाहे वो बीमारी हो, प्रभु चाहते हैं हम ये सब उनके ऊपर छोड़ दे, वो चिंता करेंगे, वो सब ठीक करेंगे। विश्वासी यही करते हैं। दूसरा प्रभु कहते मेरा जुआ अपने ऊपर ले लो, जुआ सगज है, मेरा बोझ हल्का है। जुआ करते कि भार ढोने वाला, प्रभु करते मुझको तुम्हारा साथी बनो ये काम में, share your burden with me. प्रभु यही कहते हैं। यहूदियों के लिए जो जिन्हें प्रभु ने ये अभिबोधन किया, उनके लिए धर्म आचरण भी एक बोझ था। उनके सामने 613 नियम थे और हजारों की संख्या में उनका व्याख्यान भी। ऐसे लोगों को प्रभु ने कहा धर्म आचरण दिल की बात है। और आगे प्रभु कहते हैं तुम मुझसे सीखो, मैं स्वभाव से नम्र और विनीत हूं, तुम अपनी आत्माओं के लिए शांति पाओगे। प्रभु से हम बहुत सीख सकते हैं। बहुत महत्वपूर्ण बात जो हमसे हम प्रभु से सीखेंगे यही है कि हर चीज में ईश्वर की इच्छा की खोज करना, उसमें हमारी शांति है। जब हम ईश्वर की इच्छा के खिलाफ जाना चाहते हैं, ईश्वर की इच्छा सब हमारे अनुकूल है, हमारी भलाई के लिए है, क्योंकि वो हमारा पिता है, जो हम हमारे लिए वो चाहता है वो भला ही चाहता है। और इस विश्वास के साथ हर चौराहे में जहाँ हमको कुछ निर्णय करना पड़ता है, तब ईश्वर की इच्छा की खोज करो। प्रभु ने कहा मेरी, मेरे लिए एक भोजन है, पिता की इच्छा पूरी करना, और ये पिता की इच्छा पूरी करना यही सबसे बड़ी बात हम प्रभु से सीखेंगे। हर चीज में पिता की इच्छा पूरी करना। दूसरा है ने अपनी जिम्मेदारियों को समझना, हर एक व्यक्ति अपने जीवन में डिसर्नमेंट करना पड़ता है कि विवेक, ये विवेक वरदान है, आत्मा का वरदान है कि हमें क्या करना चाहिए, कैसा करना चाहिए, बुद्धि हमें मिलेगा आत्मा का अभिषेक से। अब प्रभु ये आत्मा का अभिषेक हमें प्रदान करते हैं। तो प्रभु से हम ये सीख ले कि पिता की इच्छा पूरी करे और इसके लिए कितना भी हमें मूल्य चुकाना हो, परंतु ये पिता के महत्व है और हमारे जीवन का लक्ष्य है। आइए हम प्रभु को धन्यवाद दे आज के इस महान शिक्षा के लिए। प्रभु आज के दोनों पाठ हमें सिखाते हैं कि ईश्वर पर श्रद्धा रखो, विश्वासी बनो, आप प्रभु पर भरोसा रखो, आप प्रभु से सीखो पिता की इच्छा पूरी करने के लिए। हे पिता, जैसे तेरी इच्छा है वैसे हमारे जीवन में हो जाए। आइए हम प्रार्थना करें। हे सर्वशक्तिमान पिता, स्वर्ग और पृथ्वी के सृष्टिकर्ता, तूने हमें अनादिकाल से प्रेम किया। हमारे बारे में तो सृष्टि के पहले ही जानते थे और समय की पूर्णता में तुमने हमें इस संसार में भेजा है। तू हमारे साथ रहे, हमें हर प्रकार के प्रलोभनों से, हर प्रकार की बुराई की शक्तियों से सुरक्षा दे। तू हमें पाप के बंधनों में कभी पड़ने ना दे। ये पिता, हमारा बोझ तू ले ले। प्रभु यीशु ने कहा, थके मांदे और बोझ से दबे हुए लोगों, तू सब मेरे पास आओ। ये पिता, हम आ रहे हैं, अपना पूरा बोझ लेकर आए हैं। तू हमारे, हमें सांत्वना दे, शक्ति दे। आमीन।
प्रभु तेरी वाणी जीवन की रोटी, नयनों की ज्योति, अंधेरा मिटाती। वाणी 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 पवित्र है, शाश्वत है, जीवन का मन्ना है।